नमस्कार, आप देख रहे हैं Nation News, मैं हूं आपके साथ ऋतिक। बिहार में विधानसभा चुनाव के नतीजे जब घोषित किए गए, उसके बाद लगातार विपक्ष ने सत्ता पक्ष पर हमला बोलना शुरू कर दिया है। आपको बता दें कि 10 नवंबर को बिहार विधानसभा चुनाव के नतीजे घोषित किए गए, जहां एनडीए ने 125 सीट के साथ बहुमत के साथ विधानसभा चुनाव में जीत हासिल की और महागठबंधन 110 सीट पर ही सिमट कर रह गया। उसके बाद से लगातार विपक्ष जो है वो सत्ता पक्ष पर हमला बोल रहा है, निशाना साध रहा है। और इसी कड़ी में मैं आपको बता दूं कि 23 नवंबर को बिहार विधानसभा में विधायकों का जो शपथ ग्रहण का सिलसिला है उस दिन से लगातार जारी, यानी कि 23 नवंबर से अभी लगातार जो नए विधायक बने हैं बिहार विधानसभा चुनाव जीतकर, उनका अब बिहार विधानसभा में shapath grahan samaroh चल रहा है। और इस बीच में मैं आपको बता दूं कि कांग्रेस के विधायक जो कि भागलपुर से जिन्होंने जीत दर्ज की है, AJIT SHARMA, उन्होंने भी अपने विधायक पद की शपथ ली है। और विधायक पद की शपथ लेने के बाद AJIT SHARMA ने मीडिया से बातचीत की और मीडिया से बातचीत के दौरान AJIT SHARMA ने क्या कुछ कहा है वो आप सुनिए। अभी आपको एक वीडियो दिखा रहे हैं, इस वीडियो में सुनिए कि AJIT SHARMA कह रहे हैं कि बिहार का अगला मुख्यमंत्री तेजस्वी यादव ही होंगे। अब साथ ही साथ क्या कुछ कहा है AJIT SHARMA ने जो कि कांग्रेस के विधायक हैं, सुनिए आप इस वीडियो में।
कोई तय नहीं है, लेकिन अभी हम लोग बैठक करेंगे। अगर सारे विधायक कहेंगे कि नहीं खड़ा करना चाहिए तो हम लोग खड़ा करेंगे। वो माननीय तेजस्वी यादव जी को निर्णय लेना है।
पक्ष कह रहा है कि तेजस्वी यादव को इस्तीफा देना चाहिए, इस सब मुद्दे को कैसे देखें?
<laughs> जनमत उनके पक्ष में, महागठबंधन के पक्ष में उनको इस्तीफा मांग रहा है तो हंसी आती है। आप तो जनमत का अपहरण करके आप सरकार बना लिए हैं और कहते हैं कि जिसको जनमत जनता ने दिया उसी को हटा दीजिए। ये सब गलत बात है, ये सब तो बोलने का बोलने दीजिए। आगे भविष्य में वही तेजस्वी यादव ही मुख्यमंत्री बनेंगे, आपको बता।
तो सुना आपने, AJIT SHARMA जो कि कांग्रेस के विधायक है, भागलपुर से कांग्रेस के विधायक हैं, उन्होंने ये ताल ठोक के कहा है कि बिहार के अगले मुख्यमंत्री तेजस्वी यादव होंगे। अब क्या कुछ होगा ये तो आने वाला वक्त बताएगा, लेकिन फिलहाल मैं आपको बता दूं कि बिहार विधानसभा में विधायक दल का shapath grahan samaroh चल रहा है, वो शपथ ले रहे हैं जो कि आज भी चल रहा है। आज 24 नवंबर है और कल से यानी कि 23 नवंबर से बिहार विधानसभा चुनाव में जितने भी विधायक ने अपनी जीत दर्ज की उन सब ने, वो सब लगातार अब आ, अपने विधायक पद की शपथ ले रहे हैं। तो फिलहाल के लिए मुझे दीजिए इजाजत और देखते रहिए Nation News को। धन्यवाद।